मोहन गार्डन पुलिस ने रसोई घर में अवैध रूप से चल रहे शराब तस्करी मामले में दो अफ्रीकी आरोपियों को गुप्त सूचना के आधार पर किया गिरफ्तार। मोहन गार्डन पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि विपिन गार्डन इलाके के घर के रसोई घर में अवैध रूप से शराब तस्करी का काम चल रहा है, जहां अफ्रीकी नागरिकों का खाना बनने के साथ अवैध शराब दी जाती है। गुप्त सूचना के आधार पर मोहन गार्डन एसीपी विजय सिंह के दिशा निर्देशन में आईपीएस अक्षत कौशल की अगुवाई में मजबूत टीम का गठन किया गया, जिसमें Mohan garden SHO Arun Kumar, ASI Sanjay Dhama और हेड कांस्टेबल लोकेंद्र ने बताए हुए पते पर रेड कर वहां से अवैध बियर और विस्की की खाली बोतलों के साथ बियर की 11 बोतल और शराब की तीन क्वार्टर बोतल जब्त की। मोहन गार्डन पुलिस ने फरार हो रहे दो अफ्रीकन नागरिकों को मौके से मुस्तैदी पूर्वक अपनी गिरफ्त में लिया। पुलिस के अनुसार दोनों आरोपियों की पहचान माइक लोहो कुनवांसो युइंका उम्र 30 साल, चिली एवांस इन बामरा उम्र 22 साल, दोनों नाइजीरिया के रहने वाले हैं। आरोपियों से कड़ी पूछताछ के दौरान पुलिस को पता चला ये दोनों अफ्रीकी नागरिक हरियाणा के इलाकों में अवैध रूप से शराब सप्लाई करते थे और अवैध रूप से भारत में रह रहे थे। पुलिस ने मकान मालिक के खिलाफ आईपीसी 188 के तहत मामला दर्ज कर लिया है, जिसने बिना किसी वैध कागज के इन अफ्रीकी नागरिकों को घर किराए पर दिया। मोहन गार्डन पुलिस ने दोनों अफ्रीकी आरोपियों के खिलाफ अवैध रूप से शराब तस्करी चलाने के जुर्म में यूएस तैंतीस एक्साइज एक्ट के तहत मामला दर्ज कर दोनों आरोपियों से आगे की पूछताछ में जुट गई है। दिल्ली से विशेष संवाददाता Anita Guleria की रिपोर्ट।